नमस्कार, जय हिंद साथियों। ये वीडियो उन सभी विद्यार्थियों के लिए है जो भी युवा साथी पूरे देश में से कहीं से भी हो और आर्मी परमानेंट भर्ती ज्वाइन करना चाहते हैं आर्मी में नर्सिंग असिस्टेंट के। प्यारे बच्चों, आर्मी नर्सिंग असिस्टेंट जो कि एक परमानेंट भर्ती होती है, जिसका बहुत ही जबरदस्त क्रेज होता है बच्चों में, क्योंकि अग्निवीर के साथ साथ अगर परमानेंट होने का मौका मिले तो उसकी तो बात ही क्या है। तो आर्मी में नर्सिंग असिस्टेंट जो कि परमानेंट भर्ती है, जो कि आपकी नर्सिंग होम में, हॉस्पिटल्स में ड्यूटी रहती है, बहुत ही बेहतरीन और दमदार जॉब होती है। इसके विषय में पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। प्यारे बच्चों, वन बाय वन स्टेप पूरी जानकारी आपको ये अच्छे से देख लेनी है अगर आप नर्सिंग असिस्टेंट बनना चाहते हैं। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इसमें देखिए, ये अगर हम बात करें इस समय पर सबसे पहले कि इसका सर है क्या चीज, इसकी जो हमें क्या क्या बातों को ध्यान से देखना है। क्वालिफिकेशन आपकी क्या होनी चाहिए, एज लिमिट आपकी क्या होनी चाहिए, रिटन टेस्ट 50 क्वेश्चन हैं 60 मिनट में, वो क्या क्या है, क्या क्या सिलेबस पूछा जाता है, फिजिकल में क्या क्या पूछा जाता है, मेडिकल में क्या क्या होता है, सारी बातों पे मैं प्यारे बच्चों आपके सामने प्रकाश डालने वाला हूं वन बाय वन स्टेप। ठीक है, देखिए यहां है क्वालिफिकेशन प्यारे बच्चों। तो क्वालिफिकेशन आपकी क्या होनी चाहिए, बारहवीं पास विद फिजिकल, सॉरी बारहवीं पास आप होने चाहिए physics, chemistry, bio and English से। प्रत्येक विषय में 40 नंबर होने चाहिए, वह कुल 50% सारे सब्जेक्ट में मिलाकर। किसी भी विषय में यानी आप फेल नहीं होने चाहिए, कुल मिलाकर के आपकी सारे परसेंट जो होनी चाहिए वो 50% होनी चाहिए। उम्र सीमा आपकी साढ़े सत्रह से तेईस साल रहती है, ये आपकी योग्यता है। अगर हम बात करें 2025 में जो नई वैकेंसी आएगी तो साथियों ये आएगी 2025 में आपकी फरवरी के महीने में, और एग्जाम जो लगेगा आपका मई में आपका एग्जाम लगेगा साथियों। क्लियर है बात? चलिए आगे है कि इसमें एग्जाम में सर पूछा क्या क्या जाता है। अब नर्सिंग असिस्टेंट है तो सीधी सी बात है, कहीं ना कहीं बायोलॉजी का तो अपने आप में एक बड़ा क्रेज देखने को मिलेगा ही मिलेगा। देखो तो साथियों, सबसे पहले समझ लो इसमें जो हमारे पास में टोटल क्वेश्चन है 50 क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन 4 नंबर का है, यानी 200 नंबर में आपका टोटल पेपर होना है। इसमें जनरल नॉलेज के आपके 10 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैथ्स के आपके 5 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिजिक्स के 5 पूछे जाते हैं, बायोलॉजी के 15 पूछे जाते हैं, केमिस्ट्री के 15 पूछे जाते हैं। टोटल क्वेश्चन कितने होते हैं, 50। और सबसे ज्यादा जो इसमें बड़ा रोल है वो किस किस का है आप देख सकते हैं। इसमें सबसे ज्यादा रोल है आपका बायोलॉजी का और प्यारे बच्चों किसका, केमिस्ट्री का। बायो और केमिस्ट्री का, इनका दो का सबसे ज्यादा रोल है आपका। ठीक है, बायो और केमिस्ट्री का 200 नंबर होते हैं। पासिंग मार्क्स आपको कम से कम 80 नंबर आपको कम से कम लेके आने हैं पास होने के। ठीक है, और ये 50 क्वेश्चन आपको कितनी देर में करने हैं, 50 क्वेश्चन आपको 60 मिनट में करने, एक घंटे में करने हैं। नेगेटिव मार्किंग आपकी कितने की होती है, वन बाई फोर, यानी कि अगर आप 4 प्रश्न गलत कर देते हैं, 4 गलत करने पर आपका एक भी सही जो है वो भी उसको क्या कर देंगे, कट कर दिया जाएगा। ठीक है, यानी 4 प्रश्न पर आपका एक सही प्रश्न भी काट दिया जाएगा। ठीक है साथियों, आगे है इसमें बोनस भी मिलता है, यानी कि आप अगर रिटन टेस्ट में जैसे कि आप करके आए हैं स्कोर और उसके साथ में आपके पास में इनमें से भी कोई चीज़ है तो आपके ये भी नंबर उसमें ऐड होते हैं। क्या क्या होते हैं प्यारे बच्चों? बोनस मार्क। एनसीसी अगर आपके पास में ए ग्रेड है तो आपको पाँच नंबर मिलेंगे, बी ग्रेड है तो दस नंबर और सी का है तो आपके पास में पंद्रह नंबर मिलेंगे। रिपब्लिक डे पर अगर आपने परेड किया है एनसीसी के थ्रू तो आपको बीस नंबर मिलेंगे। रिलेशन है आपके पास में तो भी आपको बीस नंबर मिलेंगे। ठीक है साथियों, स्पोर्ट्स में अगर आपने गेम्स में इंटरनेशनल लेवल पे हिस्सा लिया तो 20 नंबर मिलेंगे। नेशनल लेवल पे, स्टेट लेवल पे काम किया है आपने तो आपको 15 नंबर मिलेंगे। और आपने रिप्रेजेंटेड किया है कॉलेज यूनिवर्सिटी को बड़े लेवल पे तो फिर वहां पे आपको 10 नंबर मिलेंगे। आपके पास में सर्टिफिकेट होने चाहिए। और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अगर आपने कोई भी प्रतियोगिता जीती है, मेडल जीता है, तो फिर साथियों आपको उसमें पाँच नंबर उसमें यहाँ पर मिल जाएंगे। कुल मिलाकर के अगर हम कहें कि जी इसमें बोनस मार्क का भी खूब अपने आप में बहुत बड़ा योगदान होता है आपके सिलेक्शन में, तो ये भी ध्यान रखें। अगर ये है तो अच्छी बात है, अन्यथा आप डायरेक्ट जो है सीधा अच्छे से अपनी रिटन टेस्ट को मजबूत करिए, आराम से आप सिलेक्शन ले सकते हैं। दोस्तों फिजिकल मेजरमेंट में मैं बात करूं तो हाइट की बात करें तो इसमें आपकी हाइट एक सौ तिरसठ से एक सौ सत्तर सेंटीमीटर। स्टेट वाइज अलग अलग जगह से अलग अलग तरीके से इसमें हाइट ली जाती है। जैसे उत्तर प्रदेश की 170 सेंटीमीटर है, और आप जहां से भी हैं अपना स्टेट का नाम लिख के भेजिएगा, मैं आपको बता दूंगा कि आपके स्टेट में कितनी हाइट आपको चाहिए, मेरी टीम बता देगी आपको अपने आप। ठीक है, वेट जो चाहिए इसमें सैंतालीस किलो से सत्तावन किलोग्राम चाहिए। हालांकि इसमें वेट का जो होता है वो लंबाई के अनुसार होता है कि आपका कितना वेट होना चाहिए। रनिंग की बात करें साथियों, 1600 मीटर आपको 5:45 मिनट में केवल पासिंग होता है। ये फिजिकल केवल आपको पास करना है, इसमें आपको कोई नंबर नहीं मिलता है, केवल पास करना होता है। दस बीम लगानी है, दस आपको बीम लगानी है, तो मजबूत तरीके से तैयार रहना है। ठीक है, एक गड्ढा होता है नौ फीट का जो आपको कूदना है, भाग करके कूदना है नौ फीट का। एक जिग जैग होता है, जिग जैग का मतलब इस तरीके से एक रास्ता होता है तो टेढ़ा मोड़ा होता है, उससे आपको चल के जाना होता है। इसमें लकड़ी के जो है ऐसे करके लकड़ी के पोल गड़े हुए होते हैं जिनसे आपको गुजरना होता है। ठीक है साथियों, ऐसे करके इस पे चलना होता है। ठीक है, तो ये सबसे अहम चीज थी आपके लिए जो कि आर्मी नर्सिंग असिस्टेंट। अगर आप आर्मी नर्सिंग असिस्टेंट ज्वाइन करना चाहते हो, सोच रहे हैं कि सर ऐसी एक अकेडमी मिल जाए जहां पे हॉस्टल की सुविधा भी हो, फिजिकल की सुविधा हो, कंप्यूटर टाइपिंग भी हो, नर्सिंग असिस्टेंट के साथ साथ, ताकि मैं जो है क्लर्क भी सब चीज़ की तैयारी कर सकूं, तो प्यारे साथियों आप Hapur defence academy Uttar Pradesh join कर सकते हैं। नंबर हमारी स्क्रीन पर भी चल रहा है और ये नंबर भी है आपके लिए ऑफलाइन अकेडमी, जहां पर 430 मीटर का आपके लिए गोल ट्रैक है। 430 मीटर के गोल ट्रैक के साथ साथ अपने फिजिकल ट्रेनर जो कि आर्मी से रिटायर्ड, अपने दो ट्रेनर जबरदस्त तरीके से आपको ट्रेंड करते हैं प्यारे। तो मैं आप सभी से कहना चाहूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऑफलाइन बैचों के जो हम पढ़ाते हैं जो भी कुछ, अगर आपको वो सारी चीज़ें चाहिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करें और आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। मेरे साथियों इसी के साथ आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।